दोस्तों नमस्कार मैं हूँ रजनीश कुमार PVR एक्वा कल्चर फार्मसी आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको आज एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक शेर करने जा रहा हूं इस वीडियो को एंड तक आप जरूर देखें जिसका टॉपिक का नाम है फीड मैनेजमे जिसमें कोई भी लूप होल नार है मैंने कमेंट देखता रहता हूं मैं काफी लोग बोलते हैं कि आप अंग्रेजी के वर्ड जादा यूज़ करते हैं दोस्तों जो अंग्रेजी का वर्ड है तो वो अमूनिया है तो अमूनिया ही रहेगा नाइटराइट है तो नाइटरा बातें जो feed management से related हैं जैसा आपको पता है कि हम aqua culture में हमारा पूरा business model आपका operational cost centric है operational cost बोलते हैं जो मेरी working पैसे चीए मेरे के आपकी मचली तभी grow करती है जब वो feed खाती है तकरीबन आपके 70% cost अगर आपकी मचली की कोई भी cost of production आ रही है तो 70% उसकी cost उसके feed के कारण आती है तो अब आप इसी calculation से समझ सकते हैं कि feed कितना important parameter है आपके aqua culture में आप कोई भी मचली ग्रौाउट कर रहे हैं चाहे आप IMC कर रहे हों चाहे exotic carbs कर रहे हों चाहे catfish कर रहे हों चाहे brackish water fish कर रहे हो तो feed का ही main important role है दोस्तों सबसे पहले हम जो भी feed देते हैं पहला point हमारा हम मचली के वजन के हिसाब से देते हैं जो मचली का biomass होता है या मचली का जो आपने एक अपनी water body में छोटे fry fingerling stunted जो भी आपने stock की है उसके हिसाब से मचली को खाना देते हैं तो आप जनरलीस को चार broad category में डिवाइड कर सकते हैं जैसे कि एक से दस ग्राम दस से पचास ग्राम पचास से सो ग्राम और greater than सो ग्राम यह मचली के वजन की हमें एक category डिवाइड कर ली हमने तो मचली को जो हम खाना देते हैं वो हम उसके biomass के साब से देते हैं जो पहला point है लोग बाग क्या है वो feed डालते रहते हैं उन्हें यहीं नहीं पता कि हमारी मचली की requirement कितनी है आप मचली की life को अपनी life से compare कीजिए कि जितना आपको खाना चाहिए आपके stomach को आपको उतना खाना देना पड़ेगा otherwise cells कैसे कहां से खाना पूरा करेंगे आपने मचली स्टॉ कर दी है 10,000 और आपको खाना देना था दो किलो और आप एक किलो दे रहे हैं और बाद में हम बात करते हैं कि मचली ग्रो नहीं हुई क्योंकि हमने उसे proper feeding ही नहीं कराई है तो पहला point हो गया हमें मचली के biomass के हिसाब से हम उसको feeding करनी है दूसरा point है protein content जितनी छोटी मचली ह होती है हम उसको high protein देते हैं अगर आपका fry है या spawn है हम उसको greater than 36 40 percentage तक protein देते हैं अगर आपकी दूसरे bracket में 10 से 50 ग्राम है तो आप उसे 32 protein दे दीजिए 50 से 100 ग्राम है तो 30 protein दीजिए उसको greater than 100 ग्राम है तो गर catfish है तो आप 28 protein देते रहिए IMCA तो आप 26, 24, 22 पे जा सकते ह है as per your water body water parameters तो पहला point हुआ हमारा हम biomass के साफ से देंगे दूसरा protein content देंगे तीसरा point आता पैलेट size पैलेट size आपने देखा होगा feed में हम छोटे-छोटे दाने जो होते हैं हमारे हम उन्हें देते हैं कि हमें कितना दाना किस size का किस size के fish पे और किस size दाना में देना है तो ज ज़्याद अतर semi fry या fry fingerling बोलेंगे उसको हम एक mm का pellet size देंगे 10-50 ग्राम को आप 2 mm का pellet size दीजिए 50-100 ग्राम को 3 mm का दीजिए greater than 100 ग्राम पर आप 4 mm पर देंगे तो तीन बाते में मुख्य हुई है भी चोती बात आती है हमारी कि हम कितने intervals में तो जैसे हम अपने छोटे बेबी को newly born baby को feeding कराते हैं same pattern पर हमें fish को feeding करानी है जब वो आपका spawn fry fingerling तक है तो आप उसको multiple times दिन में कम से कम 6-7 बार आप उसको feeding कराएं जैसे जैसे उसका size increase करते रहे then हम उसे 4 बार कराएं जब वो 50-100 ग्राम हुआ हम उसे 3 ग्राम तीन बार कराएं greater than 100 ग्राम पर आप उसके कुदारन से हम मचली को तीन बार भी और दो बार भी करा सकते हैं अगर मैं आपको इसे को एक आपको इक description में पूरा tabular format मिल जाएगा तो आपकी क्या बोड़ी क्या फिश का वेट था क्या आपने उसे protein दिया क्या पहलेट साइज दे कुदारन से में समझाना आपका 100 kg biomass हो गया है तो बोड़ी वेट के हिसाब से हमने बताए कि हमें देना है जब इनिशल लेवल पे रहेंगे हम उसका 8-10% उसे देंगे तो अगर हम एक्जामपल करते हैं 8% देंगे तो 100 kg का 8% 8 kg खाना हो गया आपको 8 kg खाना पूरे दिन में देना है लेकिन देना भ 8-10% दीजिए 10-50 ग्राम है 6-8% दीजिए आपका 50-100 ग्राम है तो आप उसको 4-6% दीजिए ग्रेट दन हंड्रेड पे आप उसको 2-3% तक दे सकते हैं यह जनर्नल ब्रोड कास्टेबल है कि आपकी फिश का वेट क्या है हमें क्या फीडिंग परसंटेज में उसे बोड़ी साइज उतना हाइप प्रोटीन हाइव यह जितना आपका पैलेट साइज बर्ड़ता रहेगा प्रोटीन वेल्यू घठती रहेगी प्राइस भी घठता रहेगा प्राइस मैंने इसलिए आपको समझानी की कोसिस की है क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स क्या गलती करते हैं जैस दिन बाद कौन से फीड की रिक्वाइरमेंट है आपने अगर एक एमेम का ही दस तन या पंदरे तन दाना मंगा लिया और आपकी मचलियों केवल वहां पे तीन टेन की रिक्वाइरमेंट थी तो 17 टेन्स मचली खा तो लेगी लेकिन आपकी पहुत वैल्यू इंक्रीज कर जा यह देक हमने बात की पांच बात हो it उन पांच लाइन ऑइटमस पर सबसे पहले की हम बोडिवेट के साफ से कितना खाना देंगे दूसरी बात हमने क्या प्रोटीन वेल्यू देंगे तीसरी बात की हमने क्या पैलेट साइज रखेंगे चोती बात की कितने इंटरवल पे देंगे और पांची बात की क्या उसकी कॉस्टिंग है और यह कॉस्टिंग का में इंपोर्टेंट फैक्टर यही है कि जिससे आप अपना परफेट मैनेज कर सकें फीड को आपको पूरे वाटर बोडी में अच्छे परफेट मैनेजमेंट के लिए ब्रोड कास्ट करके दे आप अगर आपने छोटा फिंगर लिंक स्टाव क्या है तो इनीशिल आप साथ-अट लोकेशन पर आपने वाटर बोडी में ब्रोड कास्ट का मतलब सिंपली चार- जगा फीडिंग नहीं करानी है उससे क्या होता है कि आपका साइज वेरिशन आता है और जो आपको हार्वेस्ट पर पता चलता है फीडिंग भी हम इसलिए कैलकुलेट करके देनी चाहिए क्योंकि मेन कंपोनेंट फीड है और जितना प्रोटीन वेल्यू है आप ये भी समझ लिए जीए उतना ही अमोनिया भी है protein value directly proposal to ammonia भी होता है यही कारण है कि जैसे jadiाज़ फिष की growth होती है हम protein value कम करते रहते हैं क्योंकि जब fish की growth होती है तो वो ज़ाधा खाती है excreta फोटी ज़ाधा करती है और वो ही हमारा ammonia यह nitrogen होता है water body में तो जैसे जैसे उसका size increase होगा हम protein value कम करेंगे जिससे हम Ammonia को control कर सके हम जब feeding कराएंगे तो हम 4-5 multiple locations पे अपने across the pond कराएंगे दूसरा main बात हम क्या करेंगे अपनी feeding में हम back feeding भी एक option opt करेंगे अगर आप IMC कर रहे हैं catfish तो आप attacker होती हैं वो sir वो एकदम आजाती है खाने IMC जो होती है या carps होती है हम उन्हें अगर उसी back feeding कराएं अगर हमें total 100 kg खाना देना है अपनी पूरी fishes को तो आपने 80% commercial feed दे दिया 20% 20 kg back feeding कराएं एक एकड में 3-4 bag आप लगाएं इससे क्या benefit रहेगा वो जो back feeding वाला feed है वो आपका snacks की तरह काम करेगा मेरी मचली के लिए और अगर marginally leak भी हो जाएगा तो वो आपके fermentation में काम आएगा अपने फार्मर्स के लिए तो आप YouTube चैनल पर बने रहेंगे मेरे साथ दोस्तो तो दोस्तो मैं इसी submission के साथ इसे compile करता हूं पूरी वीडियो को मचली को खाना उसके वजन के हिसाब से देना है मचली को खाना protein value के हिसाब से देना है मचली को खाना मचली को खाना इंटरवल्स पर देना है हमें प्राइस का बड़ा धिहन रखना है हमें बैग फीडिंग करानी है हमें multiple location पर खाना देना है हमें और स्टोक कभी नहीं करना है हमें हाड़ी 15-20 डेस का स्टोक रहना चाहिए मेरे पास परलेली जो भी आप feed calculation करेंगे अपनी वो pallet size के साब से करें क्योंकि cost बहुत बड़ी involved है और पूरा जो निसकर सा इस वीडियो का कि आपकी 70% feed cost है तो दोस्तों इस दस बाते में आपको feed के बारे में बताई हैं आप इसे follow कीजिए मैं आपको guarantee देता हूँ आप अच्छा feed management करेंगे तो आपका aquaculture बहुती perfect होगा बहुती शांदार उंदा होगा तो दोस्तों बने रहिए पीवीर एकवा YouTube चैनल पर और सब्सक्राइब कीजिए ज्यादा से ज्यादा share कीजिए जिससे की हमारे new beginners और हमारे farmers फीड के बारे में information मिले फीड की कोई भी आपको कोई भ परसंट रिवट करूगा धन्यवाद